राम नामी पर खारगोन बढ़वानी में हुए उपाद्रव पर प्रदेश के ग्रह मंतरी डॉक्टर नम्नरुत्तम मिश्रा ने सक्तेक्षन के संकेत दिये हैं राम ने कहा कि जिस किसी ने भी पत्तर फेक कर प्रदेश की सांती को भंग करने का प्रयास किया है वो तयार है अब उनके घरों को पत्तर का धेर बना दिया जाएगा ग्रह मंतरी डॉक्टर मिश्रा ने कहा कि खारगोन की घंटा में अब तक 77 लोगों की गिरफतारी हो चुकी है अभी और लोगों की गिरफतारी होगी खारगोन में आप शांती है तो वहीं दोसियों को चनित कर गिरफतार करने का अभियान शुरू किया गया है एक भी दोसी को छोड़ा नहीं जाएगा ग्रवंत्री ने कहा कि पांच राजियों के चुनाव परिणाम के बाद हार नहीं पचाने वाले इस तरह का महौल बिगाड़ने का काम कर रहे हैं तुकड़े तुकड़े गैंग की स्लीपर से ये सब साजिश कर रहे हैं प्रदेश की सांती भंकर ये वेगने संतोसी अपनी खीच निकाल रहे हैं आप बताओ कि करोली राजस्थान में दंगे के बाद आज तक कर्फ्यू लगा है लेकिन हारगोन के दंगे में राजनीती करने वालों ने आज तक करोली को लेकर मुह नहीं खुला क्योंकि वहां कॉंग्रेस की सरकार है उन सततर लोग गिरफदार अभी तक हुए हैं सततर डवल सेवन एस्पी साब के पैर में चर्रे लगे हैं हम गोली भी कह सकते हैं उसे वो घायल हुए हैं हमारे पुलिस के छेजवान और घायल हुए हैं महाँ पर और अभी वो नार्मल हैं सिर्फ एक वेक्ति हैं सिवम सुकला साम के जो पुलिस के नहीं है वो थोड़ा सिर में चोट जादा है बाकी कोई भी गंभी रवी नहीं है सबसे पहले राहूल गांदी ही मिलने गए थे सबसे पहले किजरी बाली मिलने गए थे करोली में अभी तक कर्फ्यू है एक ट्यूट और एक शब्द नहीं बोला राहूल गांदी जी ने कांग्रेस की सरकार है वहाँ पर ये इस पश्ट रूप से समझ में आती है कि ये किसकी करोनलोजी है अब JNU को भी अपन देख लें तो जहां पर सम्मेदान पढ़ाया जाता हो सम्मेदान एक भाँ तोड़ने की बात की जा रही हो अब मैं आई तक नहीं समझ पाया राम नौमी के दिन या हमारी आस्थाओं के साथ खिलवाल करने में इन लोगों को क्यों आनंद आता है और क्या आनंद आता है मासाहर पूरा अब साकाहर की तरफ बढ़ रहा है तब ये पवित्र साथान को इस तरह के भावनाओं को आहत करने की कोसिस कर रहे है कर्फ्यू अभी लगा हुआ है एक बात इस पश्ट रूप से बता देना चाहते हैं कि दंगाईयों को लगातार चिन्नित किया जा रहा है 77 लोग अभी तक ग्रभदार हो गए है जिस घर से पत्थर आये हैं उस घर को पत्थरों का ही धेर बनाएंगे इस मामले में सरकार पूरी तरह से सक्त है